दोस्तों, नेटवर्क 18 के प्राइम टाइम एंकर आमिष देवगन आजकल चोरी भी करने लग गए हैं। जी हाँ दोस्तों, किस तरीके से चोरी करने लगे हैं वो इस खबर के अंदर आपको बताऊंगी कि कैसे आमिष देवगन जो है अब शाहरुख खान की पठान फिल्म का डायलॉग अपनी खबरों में चलाते हुए नजर आते हैं, अपने थंबनेल में इस्तेमाल करते हुए नजर आते हैं। सबसे पहले आप ये फोटो स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आमिष देवगन जो है वो अपने शो में अब शाहरुख खान की फिल्म का डायलॉग इस्तेमाल कर रहे हैं। लिख रहे हैं, मौसम बिगड़ने वाला है, देश की सबसे बड़ी बहस। याद होगा आपको दोस्तों, शाहरुख खान की पठान फिल्म जब आई थी तो ये डायलॉग काफी फेमस रही है, काफी चर्चा रही है, मौसम बिगड़ने वाला है, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए। तो इस तरीके से अब आमिष देवगन के पास क्या है, खबरों के नाम पर मुसलमानों से इनकी खबरें शुरू होती है, मुसलमानों पर इनकी खबरें खत्म हो जाती है, विपक्ष पर इनकी खबरें शुरू होती है, विपक्ष पर इनकी खबरें खत्म हो जाती है। जितने भी डिबेट शो करते हैं सब में या तो हिंदू मुसलमान होता है या फिर विपक्ष पर निशाना साधना होता है। ठीक उसी तरीके से बिहार में और दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र में जो ईडी की कार्रवाई हो रही है उसको लेकर ये खबर चला रहे हैं, बता रहे हैं कि मौसम बिगड़ने वाला है। यानी कि ये सरकार से सवाल ना पूछकर यहां पर भी विपक्ष से ही सवाल पूछा जा रहा है। कभी आपने सोचा है दोस्तों, इनके टीवी में जो इनको लोग धन्यवाद, जो इनके जो डिबेट शो होते हैं, जो इनके कुछ लोग हैं जो इनको इनके शोज देखते हैं, देखते ही होंगे कुछ ना कुछ लोग तो देखते ही होंगे, तो इनके शोज में अक्सर अगर आप ट्विटर पर गौर फरमाइएगा, इनके वॉल पर भी जाकर देखिएगा, तो एक चीज जरूर आपको देखने को मिलेगी। लोग इनको ट्वीट करके, रिट्वीट करके इनकी वीडियो को बोलते हैं, अमीश भाई आपने क्या विपक्ष को करारा जवाब दिया, अमीश भाई आपने विपक्ष की बोलती बंद कर दी। कभी आपने ये सुना है कि अमीश भाई आपने BJP की बोलती बंद कर दी है? कभी आपने ये सुना है कि अमीश भाई आपने BJP से कितना दमदार सवाल पूछा है? नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आमिष देवगन इस तरीके की खबरें जो है वो चलाता हुआ नजर आए, वो दिखाता हुआ नजर आए। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इनकी जो खबरों का पिटारा है, इनकी जो खबरों का दुकान है, जो ये नेटवर्क 18 पर बैठकर चलाते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, लोगों को बोलते हैं और उछल उछल कर एंकरिंग करते हैं, वो साफ तौर पर यही दिखाता है कि कैसे हिंदू मुसलमान के अलावा और विपक्ष को कोसने के अलावा इनके पास कोई मुद्दा ही नहीं है। समाज में महंगाई है, बेरोजगारी है, तमाम तरीके के मुद्दे हैं, कर्मचारी आंदोलन कर रहे हैं, किसानों को लाठी डंडे पड़ रहे हैं, किसान अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतरे हैं तो कैसे पुलिसिया लाठी पड़ी है, ये सब खबरें इनके डिबेट से गायब रहती है। रहता है तो आग जलता हुआ पीछे जो क्रोमा है, क्रोमा में जो ग्राफिक्स है वो दिखाई देता है और आमिष देवगन उछल उछल कर विपक्ष से सवाल करता है।
आपने ये किया, आपने वो किया। भाई सरकार किसकी है सत्ता में? पहले एक दो सवाल तो आप पूछ ही सकते हैं, कम से कम आपकी जो पत्रकारिता है वो ये तो अलाउ करती होगी ना कि सरकार से पूछ लीजिए कि कब आप रोजगार देंगे। दो करोड़ लोगों को कहा था कि रोजगार दिया जाएगा, महंगाई खत्म हो जाएगी, सिलेंडर के दाम जो है वो कम हो जाएंगे, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता है दोस्तों। उल्टा आपको याद होगा कि पठान मूवी जब उस वक्त बाइकॉट बाइकॉट चल रहा था तो आमिष देवगन जैसे लोग कुछ कुछ के नेताओं के ट्वीट्स निकालकर ट्वीट कर रहे थे, एकदम ऐसा गर्दा उड़ा रहे थे जैसे कि बस इनकी मनोकामना पूरी हो गई है। तो आप देखिए कि किस तरीके से अब उसी फिल्म का डायलॉग ये किस तरीके के अपने शो में इस्तेमाल कर रहे हैं। एक तरीके से ये चोरी तो हुआ दोस्तों, जिस फिल्म का बहिष्कार हो रहा था और कुछ सो कॉल्ड पत्रकार अपनी पत्रकारिता कर रहे थे, उसमें उस शाहरुख खान की फिल्म को सनातन से जोड़ रहे थे, धर्म से, आस्था से जोड़ रहे थे। अब उसी फिल्म का डायलॉग लेकर अपने पोस्टर बैनर चिपका चिपका कर लोगों को बता रहे हैं कि मौसम बिगड़ने वाला है। दोस्तों आप इस पूरे रिपोर्ट को लेकर क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।